अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। शायद सोशल वैल्यू प्रोपोजिशन की बात करना और उसको क्वांटिफाई करने की बात करना जो है वो आसान है, लेकिन एक्चुअल टर्म्स में उसको डेमॉन्स्ट्रेट करना या उसको इम्प्लीमेंट करना मुश्किल है, उसको नंबर से रिलेट करना जो है वो मुश्किल है। तो इस स्टेज पे हम एक केस स्टडी जो है उसको इस्तेमाल करते हुए ये डेमॉन्स्ट्रेट करेंगे कि कैसे ऐसे सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो सोशल वैल्यू क्रिएट कर रहे हैं लेकिन वो क्वांटिटेटिव टर्म्स में, नंबर की टर्म्स में अपना इम्पैक्ट जो है उसकी असेसमेंट कैसे करते हैं, क्या इंडिकेटर्स वो यूज़ करते हैं। तो किक स्टार्ट एक टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन है, बेसिकली वो इनोवेट करते हैं, बहुत सादा छोटी छोटी प्रोडक्ट्स बनाते हैं जो बेचने में सस्ती हों, जिसको गरीब एंटरप्रेन्योर्स जो हैं, जो जिनको रिसोर्सेज की कमी होती है, वो लेकर उनको यूज़ करते हुए they can come out of poverty. तो मिशन जो है वो बेसिकली लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकालना है, लेकिन through use of technology. Kick start दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मुख्तलिफ़ अपनी प्रोडक्ट्स जो हैं उनको लॉन्च करती रही है। नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब किक स्टार्ट्स ने अफ्रीका में काम शुरू किया तो अंदाज़ा हुआ कि 80 परसेंट स्मॉल फार्मर्स हैं जो पुअर हैं और उनके पास दो एकड़ या इससे भी कम ज़मीन है। ऐसे में वो रिलाई करते हैं यूजुअली इरिगेशन के लिए रेन के ऊपर कि जब बारिश होती है तो उनके खेतों में वो बीज डाल देते हैं और फिर वो फसल होती है और साल में दो से ज़्यादा फसलें वो ले नहीं पाते। आप इमेजिन करें कि दो एकड़ ज़मीन हो और उसमें सिर्फ साल में दो दफ़ा जो है वो फसल आए और वो भी बारिश पर डिपेंडेंट हो तो किस कदर मुश्किल है। ये वो पॉपुलेशंस हैं जो शायद इस तरह से अपनी उस रूटीन में रह के कभी पॉवर्टी से बाहर नहीं आ सकती। किक स्टार्ट ने इस बात को समझा कि इरिगेशन इज़ द की। अगर किसानों को टाइमली पानी मिले और वो अपने खेतों को ज़्यादा दफ़ा काश्त कर सकें तो अगर उनके पास ज़मीन कम भी है तो वो बेहतर उसमें से फसल ले सकते हैं, जिससे वो जल्दी पॉवर्टी से बाहर आने के काबिल हो जाएंगे। किक स्टार्ट ने डोनर्स की मदद से एक वाटर पंप डेवलप किया। अब मैं उसे वाटर पंप कह रही हूँ, जो हमारे यहाँ के बड़े सारे ट्यूबवेल से इस लिहाज से फ़र्क है कि वो बहुत एक छोटी मशीन है, आप कह लें पोर्टेबल है, जिसको आसानी से इधर से उधर ले जाया जा सकता है। उसकी टोटल कॉस्ट जो है वो डिपेंडिंग ऑन साइज़ और उसकी कैपेसिटी पैंतीस डॉलर से लेके कोई सिक्सटी सेवेंटी डॉलर तक उसकी प्राइस थी। उसको किसान जो है उस बहुत सिंपल टेक्नोलॉजी थी जो अफ्रीकन फार्मर्स भी एक बटन ऑन ऑफ करने से उसको इस्तेमाल कर सकते थे। टेक्नोलॉजिकली वो बहुत एडवांस इक्विपमेंट था कि वो बहुत गहराई से जैसे कोई कुएं से पानी जो है वो ऊपर ला सकता है और उसको होज़ के ज़रिए से बहुत बुलंदी पर जो अनइवन सरफेसेस पर खेत हैं उन तक भी पहुंचा सकता है। तो ये टेक्नोलॉजी जो है वो किसानों के लिए सूटेबल थी, पैसों के लिहाज से भी, साइज़ के लिहाज से भी और अपने पर्पज़ और फंक्शनिंग के लिहाज से भी। किक स्टार्ट ने जो डोनर्स मनी थी उसकी मदद से किसानों को सब्सिडी दी कि वो इस टेक्नोलॉजी को ख़रीद सकें, इन पंप्स को ख़रीद सकें, काश्त कर सकें और फिर आहिस्ता आहिस्ता ना सिर्फ वो पैसे वापस कर सकें या कम अज़ कम वो इस काबिल हो जाएं कि वो आउट ऑफ पॉवर्टी हों और वो पॉवर्टी से बाहर रह सकें। एक दफ़ा सब्सिडी मिलने पर पंप ले लेना और एक फसल से ज़िंदगी बेहतर हो जाने से ये साबित नहीं होता कि वो पॉवर्टी से बाहर हैं और अब वो कभी दोबारा पॉवर्टी में नहीं जाएंगे। किक स्टार्ट को अपना इम्पैक्ट मेजर करने के लिए जो है वो इंडिकेटर्स चाहिए थे कि कैसे हम, और ख़ास तौर पर इसलिए क्योंकि वो डोनर्स और इन्वेस्टर से किसानों के लिए सब्सिडी ले रहे थे। किक स्टार्ट जो है वो बहुत कम पैसों में सादा टेक्नोलॉजी जो है वो बनाते और बाज़ औक़ात जो है उसको डिलीवर करते थे और उस पर रिटर्न जो है या उनके पैसे जो है, कॉस्ट जो है वो बाद में वापस आती थी, इसलिए उनके अपने तो कोई रिसोर्सेज थे नहीं। तो जो डोनर्स से वो सब्सिडी ले रहे थे तो उन्हें इम्पैक्ट जो है वो करने की ज़रूरत थी डिमॉन्स्ट्रेट, और दूसरी तरफ उन्हें अपने मिशन की अचीवमेंट को यकीनी बनाने की ज़रूरत थी कि किसान जो है वो ना सिर्फ पॉवर्टी से बाहर आ जाएंगे बल्कि वो पॉवर्टी से बाहर रहेंगे। तो किक स्टार्ट ने क्या इंडिकेटर्स लिए? जो उनका पहला इंडिकेटर था वो यही था कि पंप्स के साथ काश्तकारी करने के बाद जो किसानों की हालत बेहतर हुई, क्या वो किसान over a time period poverty से बाहर रहते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं एक फसल अच्छी हो गई, हालात बेहतर हो गए और फिर वही हालात, या पंप ख़राब हो गया तो फिर वही कर्ज़े और वही जो मुश्किलात हैं वो। तो ये नंबर वन उनका इंडिकेटर था। दूसरा इंडिकेटर उनका ये था कि क्या ज़्यादा लोग और फार्मर्स जो हैं वो किक स्टार्ट की सब्सिडी के बग़ैर इस टेक्नोलॉजी को अवेल कर सकते हैं। मसलन एक एक्सटेंडेड फैमिली है अफ्रीकन, उसमें एक फार्मर जो है उसने पंप लिया, उसकी मदद से उनके हालात इतने बेहतर हो गए कि अब उसी फैमिली का एक दूसरा फार्मर जो है वो ख़ुद से अपने रिसोर्सेज से उस पंप को अवेल कर सके।
तीसरा जो उनका इंडिकेटर था वो सेल्फ सफिशिएंसी का था इन टर्म्स ऑफ प्रोग्राम के ख़ुद किक स्टार्ट, किसानों की हालत तो बेहतर हो जाए लेकिन क्या किक स्टार्ट इस काबिल हो जाएगी over a period of time कि वो इन्वेस्टर से या डोनर से सब्सिडी के बगैर गुजारा कर सके। तो इन इंडिकेटर्स को मेजर करने के लिए उन्होंने क्या डाटा कलेक्ट किया? उन्होंने number of pump sold of course, पहली चीज़ कि कितने पंप बेचे गए, दूसरे नंबर पर कितने एंटरप्राइजेस क्रिएट हुए कि पंप की वजह से किसान जो है वो ना सिर्फ अपनी फसल को पानी दे रहा है बल्कि जो फसल आ रही है वो उसको किस तरह यूज़ कर रहा है, कितना एंटरप्रेन्योरियल वो खुद हुआ है, कितनी वो उससे इनकम जनरेशन कर रहा है। तीसरा उन्होंने जो मेजरमेंट रखी वो number of people moved out of poverty. चौथी मेजरमेंट कि कितना नेट प्रॉफिट जो है वो इससे जनरेट हो रहा है। किसान जब अपने पंप की कीमत अदा करके अपने जो वो फसल में इनपुट होती है वो डाल के उसके बाद जो उनको प्रॉफिट आता है वो कितना है। उसके बाद उन्होंने मेजरमेंट की कि जो एक डॉलर डोनर्स देते हैं सब्सिडी में उसके अगेंस्ट किसान कितने डॉलर्स कमाते हैं। आपको हैरत होगी 115 की रेशो थी। एक डॉलर की सब्सिडी पर फार्मर्स जो हैं वो पंद्रह डॉलर तक कमा रहे थे। और मोस्ट इम्पोर्टेंटली कि किक स्टार्ट की कॉस्ट कितनी है पर पर्सन पॉवर्टी से बाहर आने की। जब किक स्टार्ट से पूछा गया कि उन्होंने ये इतने सारे जो मेजरमेंट्स हैं वो क्यों की, तो उन्होंने कहा हमारे लिए ये सिंपल था कि हम नंबर ऑफ़ पंप सोल्ड कहते कि इतने पंप बिक गए, हम तो ठीक है, हमारे लिए तो यही काफ़ी था, लेकिन उससे हमारा जो मिशन है अल्टीमेट, लोगों को पॉवर्टी से बाहर लाना, उसके बारे में कुछ पता ना चलता। हम पंप बेच के फारिग हो जाते, पंप ख़राब पड़े हैं, किसानों के पास इनपुट्स नहीं है फसल में डालने के लिए, तो क्या फ़ायदा हुआ? लोग पॉवर्टी से बाहर आए कि नहीं? चूँकि हमारा अल्टीमेट पर्पज़ ये था, इसलिए हमने बाकी सारा डेटा कलेक्ट किया। इस तरह से एक ऐसी चीज़ जो बज़ाहिर बहुत सोशल है अपनी नेचर में, उसको क्वांटिफाई करके अपना जो सोशल इम्पैक्ट है या सोशल वैल्यू एडिशन है, यानी पीपल आउट ऑफ पॉवर्टी, उसको किक स्टार्ट ने मेजर किया। Thank you.